हार्दिक पांड्या होंगे आईपीएल से एक साल के लिए बैन? इस वजह से हार्दिक पांड्या होंगे बैन। तेरह साल पहले रविंद्र जडेजा पर इसी गलती के लिए लगा था बैन। भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या ने गुजरात टाइटंस की कप्तानी छोड़कर मुंबई इंडियंस में घर वापसी की। इसके बाद सोशल मीडिया पर काफी हलचल मची। किसी ने हार्दिक को पैस के पीछे भागने पर घेरा, किसी ने उनकी अपनी पुरानी टीम में वापसी पर खुशी जाहिर की। अब एक ऐसा नियम सामने आया है जिसको लेकर हार्दिक पांड्या बुरी तरह फंस सकते हैं। सिर्फ फंसना ही नहीं बल्कि उनके ऊपर एक साल का आईपीएल से बैन भी लग सकता है। अभी तक फैंस ने यह सवाल उठाए थे, लेकिन अब फ्रेंचाइजी केकेआर के पूर्व डायरेक्टर ने भी इस पर आवाज उठाई है। क्यों फंस सकते हैं पांड्या? हार्दिक पांड्या का नाम गुजरात टाइटंस की रिटेंशन लिस्ट में था, लेकिन कुछ ही घंटों के अंदर वह मुंबई इंडियंस में शामिल हो गए। इस पर जॉय ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि यह टूर्नामेंट के लिए बहुत अच्छा विचार है, क्योंकि 2010 में भी कुछ ऐसा हुआ था और रविंद्र जडेजा के ऊपर बैन लगा था। अगर आप इस ट्रेंड को आगे बढ़ाएंगे तो आगे के लिए यह अच्छा नहीं होगा। आपने 2010 में इसे रोका था और अब इसे बढ़ावा दिया है। इसलिए मुझे नहीं लगता कि किसी बड़े खिलाड़ी के लिए यह चलन शुरू करना सही विचार है।